हेलो भाइयों एवं बहनों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। साथियों, आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेके आए हैं, मटर की पूड़ी। साथियों, बहुत अच्छी डिश होती है, नाश्ते के लिए बहुत अच्छी होती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मटर की पूड़ी बनाने के लिए साथियों, ये एक बाउल हमने मटर के दाने लिए हैं। मटर मैंने लिया था, फ्रेश मटर थी, उसके दाने ये निकाल लिए हैं और साफ़ पानी से धो लिए हैं। साथियों, अब इसे हम एक जार में रखेंगे, मिक्सी में इसको हम बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, अभी आधा डालेंगे इसमें, आधा पीस लेंगे मटर, उसके बाद में आधा बाद में पीसेंगे। पूरा अगर डालेंगे तो फिर ठीक से पिसेगा नहीं, इसलिए जो है अभी हाफ हाफ दो बार पीस लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, इसको मैंने पीस लिया है बारीक मिक्सी में ये। और साथ ही ध्यान रखिए कि इसको बारीक पीसें, जितना ही बारीक कर लेंगे उतना ही अच्छा है। मटर के दाने उसमें नहीं रहने चाहिए, अच्छे से पिस जाने चाहिए। ये देखिए, जो बचा हुआ मटर था उसको डाल दिया है और एक अदरक का इसमें टुकड़ा डाल दिया है। साथियों, दो हरी मिर्च भी हम इसमें ले लेंगे, वो भी इसी के साथ पीस लेंगे। थोड़ा सा धनिया हमने काटा था, हरा धनिया भी इसमें डाल लेंगे। हरे धनिया की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए साथियों, इसे भी पीस लिया है हमने। अब इसको हम उसी बर्तन में निकाल लेंगे, प्लेट में, जिसमें पहले निकाला था। इसका कलर देखिए अलग है, क्योंकि धनिया और हरा मिर्च अदरक इसमें डाल दिया था बाद वाले में। ये पेस्ट तैयार हो गया है साथियों, मटर का, अदरक का, धनिया का पेस्ट तैयार है। साथ ही ये हम एक कटोरी आटा लिया है, एक कटोरी और लेंगे। थोड़ा सा हमने एक कटोरी से कम लिया है आटा, ये डेढ़ कटोरी के आसपास है। आप अपनी आवश्यकता अनुसार आटा लें। और ये साथियों मल्टीग्रेन आटा है, आटे का इस्तेमाल अधिक हम करते हैं, मैदे का कम करते हैं। और ये जो हमने पेस्ट बनाया था मटर का, ये इसमें डाल देंगे। इस मटर के पेस्ट को इसमें आटे में डाल देंगे। साथियों, बहुत अच्छा नाश्ता तैयार होगा ये। छुट्टी के दिन इसको आप बनाइए और बहुत ही अच्छा लगता है। गर्मा गर्म बढ़िया चाय बनाइए। देखिए, इसमें हमने एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच हमने गरम मसाला डाला है, आधा चम्मच ये देखिए कुटा लाल मिर्च रखते हैं हम, वो हमने डाला है इसमें, और आधा चम्मच हमने कश्मीरी लाल मिर्च इसमें डाला है। इसमें साथियों अब हींग हम डालेंगे। ये देखिए, हमने नमक भी इसमें डाला है, स्वादानुसार आप नमक लीजिए।
हींग हमने ये छोटा चम्मच है मेरे पास, दो चम्मच मैंने हींग डाल दी है बड़ भर के। ये हमने चाट मसाला इसमें एक चम्मच डाल दिया है। और ये हमने अजवाइन जो है हाथ में लिए है एक चम्मच और इसको क्रश करके इसमें डाल देंगे। आप अगर खट्टा पसंद करते हो तो अमचूर पाउडर भी इसमें थोड़ा सा डाल सकते हैं, लेकिन आवश्यकता नहीं है। और इसको सारे को पेस्ट को हम मिलाएंगे। ये हमने एक टेबल स्पून जो है देसी घी लिया है, इसको इसमें डाल दिया है। और इसी के साथ साथियों गूंधेंगे इस आटे को। इसमें पानी बिल्कुल नहीं अभी मिलाएंगे, अगर आवश्यकता होगी तो मिलाएंगे, नहीं तो पानी बिल्कुल नहीं मिलाएंगे, क्योंकि मटर जो हमने पीसी है उसमें पानी है ऑलरेडी। एक टेबल स्पून हमने घी डाला है, वो भी इसमें काम करेगा आटा गूंदने में। तो इसलिए ये देखिए अच्छा सा गूंद रहा है, पानी की इसमें आवश्यकता मुझे लगता नहीं पड़ेगी, ऐसे ही गूंद जाएगा ये। आप गूंधें, अगर आटा आपका ज़्यादा होगा तो हो सकता पानी की आवश्यकता हो, नहीं तो पानी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसमें देखिए हमें थोड़ा सा आटा और मिलाना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा गीला लग रहा है। ये देखिए हम इसमें थोड़ा आटा मिला करके इसको अच्छे से गूंद लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा हाथ में घी लगा के इसको दो चार मुक्के मारेंगे, इसमें बढ़िया सा गूंद लेंगे आटे को। ये देखिए बहुत बढ़िया तैयार हो गए आटा। ये देखिए गूंद कर के आटा तैयार कर लिया, इसको साइड में रख देंगे थोड़ी देर के लिए। पाँच से दस मिनट इसको रेस्ट करने देंगे। तब तक इधर गैस ऑन करके उस पर कढ़ाई चढ़ा देंगे। दोस्तों हम लोहे की कढ़ाई इस्तेमाल कर रहे हैं और मस्टर्ड ऑयल में इसको बनाएंगे पूड़ियाँ। बहुत ज़बरदस्त नाश्ता बनेगा साथियों, बहुत बढ़िया नाश्ता बनने वाला है और बहुत ही आसानी से बन जाता है, कुछ इसमें कठिन नहीं है। तेल साथियों उधर कढ़ाई में गर्म हो रहा है। अब इसकी हम पूड़ी बेलना शुरू करेंगे। पहले हम चार पांच पूड़ी बना करके रख लेंगे, उसके बाद सेकना शुरू करेंगे, क्योंकि तेल जब गर्म हो जाता है तो फिर लगातार उसमें आप पूड़ी डालते रहिए। जब तक तेल गर्म हो रहा है तब तक इधर इधर पूड़ियाँ बेल के तैयार हो जाएंगी। आप इसके साथ टमाटर धनिया की चटनी भी बांट सकते हैं। गर्मियाँ अगर गर्मियों में तो <clears throat> मटर कम आता है, सर्दियों में ज़्यादा रहता है, तो इसलिए टमाटर धनिया की चटनी आप बनाइए। लहसुन की, हरा लहसुन भी मार्केट में आ रहा है, उसकी पत्तियां डालिए उसमें चटनी में, बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी।
आपको हमने कई अपनी वीडियो में चटनी दिखाई है उसकी, लहसुन की, हरे लहसुन की, धनिया टमाटर की, बहुत ही ज़बरदस्त चटनी बनती है। ये देखिए साथियों, इस तरीके से पूड़ी बेल करके रख लेंगे। आज साथियों हम गर्मा गर्म चाय और पूड़ी का नाश्ता बना रहे हैं। सुबह का ये ज़बरदस्त नाश्ता है। ये देखिए पूड़ियाँ बेल करके रख ली हैं। तेल साथियों ये देखिए इधर गर्म हो गया है, अब सेकना शुरू करेंगे पूड़ी। बहुत ही ज़बरदस्त पूड़ी बनेंगी, आप देखिए, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही लाजवाब। ये देखिए साथियों, बहुत ही बढ़िया पूड़ी बनी है। ये देखिए एक एक पूड़ी साथियों सेकिए आप, बहुत ही लाजवाब पूड़ी बन रही है। और इसमें जो मटेरियल पड़ा है, मसाले पड़े हैं, उसकी बहुत अच्छी खुशबू आएगी, बहुत बढ़िया आनंद देगी पूड़ी। आप मटर की पूड़ी आप इस तरीके से बनाइए, देखिए बहुत ही ज़बरदस्त पूड़ी बनी। ये देखिए साथियों, भटूरे अटूरे इसके सामने फेल हैं, बहुत ही ज़बरदस्त पूड़ी। ये देखिए आप बच्चों के टिफ़िन के लिए बनाइए, रास्ते में सफ़र के लिए बनाइए, बहुत ही बढ़िया। सफ़र में जाना हो इस तरीके से बना करके ले जाइए। किसी और चीज़ के साथ खाने की आवश्यकता नहीं, इसमें खुद इतने मटेरियल पड़े हैं, इतना अच्छी हैं ये कि बहुत ही ज़बरदस्त। आप ऐसे ही इसको खाइए, रास्ते में कहीं चाय लीजिए और ये खाइए पूरी, ज़बरदस्त नाश्ता। कोई भी सब्जी या किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं। ये देखिए कितनी लाजवाब पूड़ी बनी है साथियों। एक एक पूड़ी मैं सेंक रहा हूँ, बहुत ही लाजवाब पूड़ियाँ बन रही हैं। गैस की फ्लेम साथियों कम ही रखिए, जब तेल गर्म हो जाए आपका, बहुत तेज़ नहीं रखनी है। और एक एक करके पूड़ी सेंकिए। बहुत ज़्यादा कढ़ाई में तेल डालने की आवश्यकता नहीं है, आप कम डालिए और एक एक सेंकिए। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन तेल भी कम लगेगा, पकेंगी बढ़िया बढ़िया, बहुत ही बढ़िया पकेंगी पूड़ी। एक एक सेंकिए जब भी सेकना हो। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त, लाजवाब। साथ ही ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही लाजवाब पूड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं, बहुत ही आसानी से तैयार हुई हैं। तो साथियों ये मेरा बनाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एवं कमेंट करें तथा पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों आपको बहुत बहुत धन्यवाद।